जंगल में सभी छोटे पक्षियों को स्कूल से गर्मियों की छुट्टियां हो गई थीं। छोटा चिड़िया का बच्चा, जिसका नाम कुक्कू था, कई दिन से अपनी मम्मा से नानों के पास जाने की जिद कर रहा था और आज उसकी मम्मा मान गई थी।
आपको नानो पास लेकर तो जा रही हूँ, मगर याद रखना आप मेरे साथ ही वापस आओगे।
हाँ हाँ मम्मा, मैं आपके साथ ही वापस आ जाऊंगा।
अगर वहाँ जाकर जिद की तो मैं फिर कभी आपको साथ नहीं लेकर जाऊंगी। आपने पिछली बार भी नानो को बहुत तंग किया था।
मम्मा, कहा ना, इस बार मैं कोई शरारत नहीं करूँगा।
फिर मम्मा चिड़िया कुछ सामान लेती है और अपने बेटे के साथ कुक्कू की नानो वाले जंगल जाती है। थोड़ी दूर वो ऑटो स्टॉप से एक ऑटो में बैठ जाते हैं। सफ़र जल्द ही कट जाता है और वो माँ बेटे सागर वाले जंगल कुक्कू की नानों के पास पहुंच जाते हैं। आओ आओ मेरे बच्चों, मैं तो कई दिनों से आपका इंतज़ार कर रही थी।
नानो नानो, मम्मा मान ही नहीं रही थी, मैं लाया हूँ मम्मा को।
माँ, आपको तो पता है बारिशों का मौसम भी आने वाला है और मुझे घर की मरम्मत का काम भी करना था, मगर इस कुकू ने तो मुझे बहुत तंग किया, मेरे पीछे ही पड़ गया था।
मेरे बच्चे का अपनी नानों से मिलने को दिल कर रहा होगा। जब आप छोटी थी तो आप भी ऐसे ही जिद किया करती थी। देखा देखा मम्मा, नानों ने मुझे आपका सीक्रेट बता दिया, आप भी जिद्दी थी।
फिर कुकू ऐसे हंसने लग जाता है। कुकू की नानो बाजार जाने लगती है तो कुकू भी जिद करके अपनी नानो के साथ चला जाता है।
यहाँ से मैं अपने बेटे के लिए मिठाई लूंगी। नानो, मुझे लड्डू बहुत पसंद हैं, मेरे लिए लड्डू लेना।
फिर कुकू की नानो मिठाई की दुकान से लड्डू लेती है और अपने घर वापस होती है। घर जाकर वो सब मिठाई खाते हैं, भोजन खाते हैं और रात को कुकू अपनी नानों के साथ सो जाता है। सुबह हो जाती है। मम्मा चिड़िया ने घर की मरम्मत भी करना थी, इसलिए वो अपने बेटे कुकू से कहती है, चलो बेटा अब वापस चलें, मुझे बहुत काम है।
मम्मा प्लीज प्लीज मुझे नानों के पास ही छोड़ जाएं।
आपने घर से आते समय मुझसे प्रॉमिस किया था, याद करो।
मगर कुकू रोने लग जाता है। कुकू को रोता हुआ देखकर कुकू की नानो कुकू की मम्मा से कहती है,
बेटी आप जाओ, मैं एक दो दिनों तक कुकू को छोड़ जाऊंगी। आप जाएं मम्मा, मैं नानो के साथ आ जाऊंगा।
माँ, ये बहुत जिद्दी और शरारती है, आपको तंग करेगा।
कुकू बेटा, मुझे तंग तो नहीं करोगे ना? नहीं नानो, मम्मा प्लीज आप जाएं, आपको देर हो रही है।
फिर कुकू की मम्मा कुकू की जिद के आगे हार जाती है और कुकू को नानो के पास ही छोड़कर वहाँ से चली जाती है। कुकू तो बहुत शरारती था। अपनी मम्मा के जाते ही कुकू शरारतें शुरू कर देता है।
नानो नानो, मैं अपने दोस्तों के साथ खेलाऊं? नहीं बेटा, आपको इस जंगल के रास्तों का नहीं पता, आप कहीं खो जाओगे। मुझे सब पता है नानो, प्लीज मुझे जाने देना।
मगर कुकू की नानो नहीं मानती।
आप घर में ही रहेंगे, मैं अभी बाजार से सब्जी लेकर आती हूँ।
फिर कुकू की नानो बाहर से दरवाज़ा बंद करके सब्जी लेने चली जाती है। सब्जी की दुकान थोड़ा दूर थी, इसलिए नानो को सब्जी लाने में देर लग जाती है। पीछे से कुकू तो घर में बहुत बोर हो रहा था। वो तो बड़ों का कहना भी ना मानता था, इसलिए वो दरवाज़ा खोलने की कोशिश करता है, मगर दरवाज़ा बाहर से बंद देखकर कुकू खिड़की की तरफ जाता है।
जब तक नानो वापस आएंगी, मैं खिड़की के रास्ते थोड़ा बाहर घूम आता हूँ।
कुकू खिड़की में से बाहर निकल जाता है। वो उड़ता हुआ बड़े पेड़ों की तरफ जाता है। वहाँ उसे एक पेड़ पर बुलबुला बैठा हुआ मिल जाता है, जो उसका दोस्त था।
बुलबुले यार, मैं कल से आया हुआ हूँ और आप मुझसे मिलने ही नहीं आए। मुझे तो पता ही नहीं चला। चलो मस्ती करते हैं, मेरे घर के पास आमों का पेड़ है, वहाँ से आम खाने जाते हैं।
ऐसे कुकू बुलबुले के साथ आम खाने चला जाता है। नानो जब घर वापस आती है तो कुकू को घर में ना देखकर नानो बहुत परेशान हो जाती है।
रानो सच्ची कहती थी, ये बच्चा तो बहुत तंग करता है, अब मैं उसे कहाँ से ढूंढूं, ना जाने कहाँ चला गया है।
फिर कुकू की नानो कुकू को ढूंढने घर से निकलती है। शाम हो जाती है, मगर कुकू तो बुलबुले के साथ बैठा आम खा रहा था। उसे अपनी नानो की जरा भी चिंता ना थी कि उसकी नानो उसे लेकर परेशान होंगी।
कुकू, चलो मेरे घर जाते हैं और मेरे खिलौनों से खेलते हैं। चलो चलो।
बहुत मजा आएगा।
कुकू बुलबुले के साथ उसके घर चला जाता है। कुकू की नानो कुकू को पूरे जंगल में ढूंढ ढूंढ कर थक जाती है और फिर उसे मैना मिलती है। कुकू की नानो उससे पूछती है,
मेरा नवासा नहीं मिल रहा मैना, क्या आपने उसे कहीं देखा है?
एक छोटा बच्चा बुलबुल के बेटे के साथ उसके घर जा रहा था, आप वहाँ जाकर देखें। ये सुनकर कुकू की नानो जल्दी से बुलबुल के घर जाती है।
शर्म करो बेटा, मैं पागलों की तरह आपको पूरे जंगल में ढूंढ रही हूँ और आप यहाँ हो। सॉरी नानो, मैं घर में बोर हो रहा था।
फिर कुकू की नानो उसे घर ले जाती है।
बेटा, ऐसे बताए बिना कहीं भी नहीं जाते, बच्चों का तो खेल होता है और हम बड़े परेशान होते हैं ऐसे।
फिर कुकू अपनी नानो के साथ सो जाता है। दूसरे दिन कुकू अपनी नानो के घर के बाहर बैठा हुआ था कि उसे दूर एक बड़ा झूला चलता हुआ दिखाई देता है जो पेड़ों से भी ऊंचा था। कुकू फिर से किसी को बताए बिना उस झूले की तरफ चला जाता है। बड़े झूले में और भी पक्षी बैठे हुए थे। कुकू भी जाकर उस बड़े झूले में बैठ जाता है। मगर कुकू तो बहुत शरारती था। जैसे ही कुकू वाला झूला ऊपर जाता है, कुकू झूले से बाहर निकलने की कोशिश करता है। लोहे की एक सलाख से टकराकर कुकू सीधा नीचे जमीन पर गिर जाता है।
देखो देखो, वो बच्चा गिर गया है, उसे चोट लगी है।
सब पक्षी वहाँ जमा हो जाते हैं। कुकू के पंख से खून बह रहा था, उसे बहुत दर्द भी हो रहा था।
आप कौन हो और आपका घर कहाँ है? मुझे मेरी नानो के पास पहुँचा दें प्लीज, मुझे बहुत दर्द हो रहा है।
फिर मैना वहाँ आती है। उसे तो कुकू की नानो के घर का पता था। वो कुकू को उठाकर उसकी नानो के पास ले जाती है।
ये क्या हुआ मेरे बच्चे को? मेरे बच्चे के पंख से तो खून निकल रहा है।
ये बड़े झूले से गिरा है। फिर कुकू की नानो कुकू के पंख पर पट्टी बांध देती है।
कुकू बेटा, जो बच्चे ऐसे अपने बड़ों को तंग करते हैं वो हमेशा नुकसान ही उठाते हैं। नानो, मुझे माफ़ कर दें, आज मुझे पता चल गया कि हमें हमेशा अपने बड़ों की बात मानना चाहिए।
और जहाँ भी जाओ अपने बड़ों को बता कर जाओ।
ऐसे कुकू फिर कभी ऐसा ना करने का वादा करता है, क्योंकि आज उसके पंख में बहुत दर्द हो रहा था। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमेशा बड़ों का कहना मानो। लालच करने वाला हमेशा नुकसान ही उठाता है, ये तो आपने सुना ही होगा। आइए इस कहानी में देखते हैं कि कैसे लालची कालू कौवा लालच में आकर अपना ही नुकसान कर बैठता है। जंगल में कालू कौवे की गोलगप्पे की दुकान थी। वो अपनी दुकान लगाए हुए बैठा हुआ था कि वहाँ एक कबूतर आता है जो एक हवाई मोटर में आता है। दिखने में वो कबूतर बहुत अमीर लग रहा था।
हेलो, सुनो गोलगप्पे वाले, मुझे एक प्लेट गोलगप्पे दो। साहिब, मिर्ची तेज या कम? मिर्ची थोड़ी कम ही रखना।
फिर कालू कौवा कबूतर को एक प्लेट गोलगप्पे की दे देता है। कबूतर बड़े मजे से वो गोलगप्पे खाता है।
कितने पैसे बने भैया आपके? साहिब, केवल पचास रुपए। पचास की प्लेट है। आप मुझे बहुत अच्छे लगे हो, क्या आप मुझसे दोस्ती करोगे? साहिब, मैं ठहरा गरीब पक्षी, गोलगप्पे बेचने वाला, और आप अमीर। मेरी और आपकी कैसे दोस्ती हो सकती है? क्यों नहीं, तुम मेरे दोस्त क्यों नहीं बन सकते? अच्छा फिर मिलेंगे, ये लो सौ रुपए रख लो। साहिब, सौ तो बहुत ज्यादा हैं, मेरे तो पचास रुपए बनते हैं। भाई, कहा है ना तुम्हें, रख लो, दोस्ती है, हिसाब कैसा।
फिर कबूतर कालू कौवे को सौ रुपए देकर चला जाता है और कालू कौवा उस सौ रुपए के नोट को देखता ही रह जाता है। शाम को कालू कौवा घर जाकर अपनी पत्नी से कहता है,
गोरी, आज मेरी दोस्ती एक बहुत अमीर पक्षी से हुई है। अमीर पक्षी से? वो कैसे पति जी? आज मेरे पास एक कबूतर जो बहुत अमीर था, अपनी हवाई मोटर में गोलगप्पे खाने आया था, और पता है वो मुझे दाम की बजाय सौ रुपए देकर गया है और मुझसे दोस्ती भी की है उसने। वाह, एक प्लेट गोलगप्पों की खाई और दे गया सौ रुपए, फिर तो वो बहुत अमीर पक्षी होगा।
तीन दिन गुजर जाते हैं और फिर एक दिन वो ही पक्षी दोबारा आता है। कालू कौवा उसे देखते ही भागकर उसके पास आता है और अपने नौकर तोते से कहता है,
देख नहीं रहे हो तुम? मिट्ठू, जाओ और साहिब जी के लिए बोतल लेकर आओ।
मिट्ठू बोतल लेने चला जाता है और कबूतर बैठ जाता है।
आज मैं यहाँ से गुजर रहा था, सोचा अपने दोस्त से ही मिलता जाता हूँ। ये तो बड़ी कृपया है जी आपकी, जो हम जैसे गरीबों को अपना दोस्त समझते हैं आप। वो सामने दुकान किसकी है? वो दुकान एक चिड़िया की है। और वो ऑटो किसका है? साहिब, वो ऑटो भी उस चिड़िया का ही है। बहुत अच्छा है वो ऑटो।
इतने में कालू का नौकर मिट्ठू बोतल लेकर आ जाता है। कबूतर बोतल पी लेता है और कालू से कहता है,
यार, मैंने घर जाकर तुम्हारी भाभी को बताया कि मेरे दोस्त कालू के गोलगप्पे बहुत स्वादिष्ट हैं। वो बोलने लगी कि मैं भी खाऊंगी, आप एक प्लेट गोलगप्पों की तो पैक कर दें। मैं अभी कर देता हूँ साहिब।
फिर कालू कौवा एक प्लेट गोलगप्पे पैक कर देता है।
ये लो यार, ये दो सौ रुपए रख लो। ना ना साहिब, मैं भाभी के गोलगप्पों के पैसे नहीं लूंगा। आपने दोस्त कहा है, मैं भी दोस्त बनकर दिखाऊंगा। नहीं नहीं, आप ये पैसे रख लो।
फिर कबूतर कालू कौवे को दो सौ रुपए देता है और एक प्लेट गोलगप्पे लेकर वहां से चला जाता है। आज तो कालू बहुत खुश था क्योंकि आज उसने एक प्लेट गोलगप्पों की पूरे दो सौ में बेच दी थी।
मेरा दोस्त आज फिर आया था और पता है आज वो मुझसे एक प्लेट गोलगप्पों की पूरे दो सौ में ले गया।
अब तो मैं भी मान गई, वो सच में बहुत अमीर पक्षी होगा। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और कबूतर फिर से आता है, मगर आज वो अपनी हवाई मोटर पर नहीं बल्कि उड़ते हुए आता है और साथ में उसकी पत्नी भी थी।
साहिब, क्या हुआ? आपकी हवाई मोटर कहाँ है? यार क्या बताऊं, ये आपकी भाभी हैं।
नमस्ते कौवे भाई।
नमस्ते बहन। यार मेरी हवाई मोटर रास्ते में ख़राब हो गई थी। अच्छा यार, वो सामने जो ऑटो खड़ा है वो किसका है? साहिब, वो चिड़िया का है। यार मुझे वो ऑटो तो थोड़ी देर के लिए लेकर दो, मैं तुम्हारी भाभी को घर छोड़कर अभी आता हूँ। मैं अभी लेकर आता हूँ साहिब, आप यहीं बैठें।
फिर कालू कौवा चिड़िया के पास जाता है।
चिड़िया बहन, मेरे दोस्त कबूतर की हवाई मोटर खराब हो गई है, उसके साथ उसकी पत्नी भी है। आप थोड़ी देर के लिए अपनी हवाई ऑटो तो दें, उसे अपनी पत्नी को घर छोड़ने जाना है।
देख लो कालू, कहीं वो आपका दोस्त मेरी हवाई ऑटो ही लेकर ना भाग जाए।
नहीं नहीं चिड़िया, मेरी अच्छी दोस्ती है उस कबूतर से, वो अभी थोड़ी देर में आ जाएगा।
फिर चिड़िया कालू को अपनी हवाई मोटर दे देती है।
ये लें, आप भाभी को घर छोड़ आए। आखिर दोस्त ही दोस्त के काम आते हैं। अगर आप पचास की जगह मुझे सौ दे सकते हैं तो मैं भी आपके काम आ सकता हूँ। मैं अभी थोड़ी देर में आया।
फिर कबूतर अपनी पत्नी को उस हवाई ऑटो में बिठाता है और वहाँ से चला जाता है। घंटा दो घंटे शाम हो जाती है। जब कबूतर वापस नहीं आता तो कालू थोड़ा थोड़ा परेशान हो जाता है।
यार मिट्ठू, मेरा दोस्त कबूतर अभी तक लौट कर नहीं आया। मालिक जी, मुझे तो लगता है वो कबूतर कोई फराडिया था, वो आपसे हाथ कर गया है। नहीं यार, वो ऐसा नहीं हो सकता।
चिड़िया भी आ जाती है। कालू, मुझे घर जाना है, तुम्हारा दोस्त अभी तक मेरा हवाई ऑटो नहीं लेकर आया।
शायद उसे कोई काम पड़ गया होगा। चिड़िया, आप धीरज रखें, वो आने ही वाला होगा।
फिर तो रात हो जाती है। जब कबूतर लौट कर नहीं आता तो चिड़िया ऐसे ही वापस चली जाती है और कालू भी घर वापस चला जाता है। घर जाकर कालू सारी बात अपनी पत्नी को बताता है।
अब तो मुझे भी डर लग रहा है, कहीं सच में वो कबूतर फराडिया ही ना हो। अगर ऐसा हो गया तो हम चिड़िया का ऑटो उसे कहाँ से वापस करेंगे? मरेंगे और क्या करेंगे, पैसे देना पड़ेंगे चिड़िया को उसके ऑटो के।
चिड़िया दो दिन तक इंतजार करती है, मगर कबूतर कहाँ लौट कर आने वाला था। वो तो कालू को चूना लगाकर चला गया था। फिर चिड़िया एक दो पक्षी बुलाती है, कालू से बात होती है।
कालू, दोस्त था वो तुम्हारा, और चिड़िया से ऑटो लेकर भी तुमने ही दिया था उसे। अब सीधे से चिड़िया को ऑटो के पैसे दो, वरना हम सब मिलकर तुम्हें इससे भी बड़ा दंड डालेंगे।
कालू कौवा करता भी तो क्या, वो चिड़िया को ऑटो के पैसे दे देता है। सब वहीं बैठे हुए थे जब चील रोती हुई आती है।
मरे वो कबूतर फराडिया कल मेरे पास आया, मुझसे एक प्लेट बिरयानी की खाई
और पैसे दुगने दे गया।
कालू, तुम्हें कैसे पता चला?
और फिर बाद में तुमसे क्या लेकर गया?
मेरी सोने की अंगूठी। कहता था मैं अपनी पत्नी को दिखाकर अभी आया, मगर कल से लौटा नहीं।
तो फिर वो तुम्हारे साथ भी हाथ कर गया। अगर हमने लालच ना किया होता और ऐसे राह जाते पक्षी पर विश्वास ना किया होता तो हमें नुकसान ना उठाना पड़ता।
प्यारे दोस्तों, हमें किसी अजनबी पर विश्वास नहीं करना चाहिए और ना ही किसी राह जाते से दोस्ती करनी चाहिए।